Civil dress का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Civil dress का मतलब होता है हर रोज पहने जाने वाले साधारण कपड़े जो किसी सैन्य या स्कूल वर्दी से अलग हों, यानी कि वर्दी, काम के कपड़े या लिपिकीय परिधान आदि से भिन्न जो साधारण कपड़े होते हैं उन्हें Civil dress कहते हैं। यानी कि कहने का मतलब यह है कि जो आम आदमी जिन कपड़ों को पहनता है, जो किसी की यूनिफॉर्म नहीं होती, उसको Civil dress कहा जाता है। यानी कि स्कूल में जो बच्चे जाते हैं उनकी एक यूनिफॉर्म होती है, यानी कि एक फिक्स्ड कपड़े होते हैं, इस रंग की शर्ट, इस रंग की पैंट। उसी तरीके से पुलिस की भी एक यूनिफॉर्म होती है, फौज की भी एक यूनिफॉर्म होती है और कई अलग अलग संस्थानों की भी एक यूनिफॉर्म होती है, तो उसको यूनिफॉर्म कहा जाता है। लेकिन Civil dress का मतलब है कि जो आम कपड़े, जो आम आदमी कोई भी पहन सकता है, कोई भी पहनता है, उन कपड़ों को Civil dress कहते हैं। कई बार आपने सुना होगा कि पुलिस जो है वो Civil dress में आई थी, यानी कि पुलिस जो है आम लोगों के कपड़े पहनकर आई थी, यानी अपनी यूनिफॉर्म में नहीं आई थी।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।